डेविड, यास, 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 जी मैं लाइव आ चुका हूं, सभी का बहुत बहुत अलकम है, और उमीद है कि सब बढ़िया है, एक बार कमेंट करके बता दें, सब अच्छा दिख रहा है, तो सभी साथ ही जुड जाएं, रात के 10 बच चुके हैं, पहले तो मैं आफ़ी चाहता हूं, आज क्लास 15 मिनट लेट है, और लाइट काफी डिस्टर्ब कर रही है, क्या ही कहूं मैं, बाद में कहूंगा और चीजें लाइट के बारे में, टेली ग्राम पे सभी जुड लेट लबेट होती है, या नहीं चलती है, या कोई अन्य अपडेट है तो आपको मिलती रहे, आज डियलेट सिकेंड समेश्टर में जो पढ़ाया गया है, उस पे अभ्यास परस्ण होगा, प्रेक्टिस सेट बहुत जरूरी है, विभाज़ता नियम पे, जवाब दीजिए, दस से पंदरा कुश्चन होंगे बहुत जल्दी जल्दी, चलो, तरीका समझ लीजिए कैसे आंसर देना है, जवाब बताईए जल्दी, सामने वाले बताईए, लाल टोपी वाले, चलिए बताईए, पहला सवाल है, अगर इसमें C सही है, तो आप लिखोगे 1C, ये कमेंट का तरीका है, अगर दूसरा है, इसमें तो 1B, ऐसे, ये B वाले के लिए, जो भी सही है, बताईए, चलो, चलिए मैं देख रहा हूँ, ठीक है, सबर करिए थोड़ा सा, कमेंट देख रहा हूँ, ठीक है, बेड़े गुड, अच्छा, बहुत अच्छा, मैं जवाब बताऊँगा, थोड़ा तफली रखें, अगले सवाल मैं आजाओ, सिकन्ड में, बंधना कुमारी, प्राची यादो, पीके गेमिंग, अर्चना सिंग, करन, सिरोमनी, बढ़ियां है, सब ही कहा रहा है, ठीक है, सिकन्ड में अगर दी सही है, तो टू डी लिखेंगे, ए सही है, तो टू ए, सब पढ़ा चुका हूँ, परिता, हाँ, कमेंट आ रहा है, आईए आंसर क्लियर करें, नहीं, सही सवाल का जबाब, कलास खतम होने के बाद, टेली ग्राम में पीडिया बना के भेज़ेंगे, चिने लगा लगा के, नियम और तरीका बता दे रहा हूँ, हिंट्स दे दे रहा हूँ, ठीक है, चलो, दो से विभाजिता नियम होता है, कि कोई भी संख्या का लास्ट डिजिट अगर 0, 2, 4, 6, 8 होता है, तो वो दो से विभाजित होती है, कम्प्लिरली, ठीक है, तो देखलो इसमें बता दो कौन से सही है, इसके लिए भी वही नियम लागू है, कर लेंगे न, पका, चलो, तीन से भी भाजिता नियम में आ जाओ, पहले फिलगा न चूआ होना चाइए, तब क्लास अच्छी चलती है, कहो कि क्लास दस बजे से है हम नो बजे जाग जाएं कहां पढ़ाना है तो क्या चलेगा फृत वही बात है कभी-कभी ऐसा हो जाता है कभी-कभी क्या अक्सर मेरा ऐसा हो जाता है आजकल उसकी वज़ा है कुछ लोग निमलिकित में से कौन सी संख्या 3 से पूरुता विभाजित है बताओ तीन से विभाजिता नियम का कशेप्ट कुछ ऐसा है कि दिग़ा संख्याओं के आँकों का योगफल 3 से विभाजित होना चाहिए जैसे इनके आँकों का योग करें 3, 2, 5, 5, 10, 11, 2, 13, 3, 16, 2, 18, 18 बहुत A सही है तो 3 A अगर C सही है तो 3 C D सही है तो 3 D ये comment का तरीका है बताओ मैंने hints दे दिया है इसका solution मैं सही जबाब PBR study के टेली गराम चैनल पर class के बाद में भेद दिया जाएगा ये गंटे कंदर चार नमबर में आ जाओ थोड़ा रुख जाता हूँ निमलिकित मैं से कौन सी संख्या 4 से पूरता विवाजित नहीं है प्राची यादो प्रांजल ठाकुर स्विरोमनी सर्मा मोनी प्रजापती नुपुर निगम प्रियंका पटेल पूजा पटेल हाँ जी कमेंट आ रहा है अतुलतिवारी जी आपका भी कमेंट आ रहा है कोई भी संख्या जिसका लाश्ट का दो अंक लाश्ट का दो अंक जो बनता है जैसे इसमें 11 बन रहा है इसमें 2 अंक अंक तालिस बन रहा है इसमें 64 बन रहा है इसमें 44 बन रहा है वो 4 से completely डिवाइड होना चाहिए अगर है तो पूरी संख्या 4 से विभाजित है लाश्ट का से 2 अंक तुमें देखना है तो 4 से ये भी यह भी यह भी विभाजित है यानि ये तीनों विभाजित है इफले सही आंसर हो जाएगा ये वाला ये वाला सही आंसर है क्योंकि कह रहा कgres चार से बूर्धा विभाजित नहीं है सवाल उल्ठा है सही जब से लीगराम चैनल पर मिलेगा कलास के बाद अगला सवाल जबाब दीजिए निम लिखित में से एक मिनट हलो निम लिखित में से कौन सी संख्या पांच से पूरता विभाजित है बताईए बताईए बताई भाई 5 में अगर A सही है तो बाबु बोलोगे 5A अगर D सही है तो 5D C है तो 5C बोलो अनुज ठीक है 5 से भी भाजिता नियम होता है किसी भी संख्या का लाइश डिजिट 0 या 5 होना चाहिए अगर 0 या 5 में से कुछ है तो वो 5 से पूरता विभाजित है अन्यथा नहीं है तो जनाब प्रेक्टिस कर लो बहुत जरूरी है 5 से पूरता विभाजित ये है इसका कलर भी अलग है क्योंकि लाश्ट में 5 इसी में है न बाकी कोई नहीं है चलो छाटवा में आजाओ योगेश साहू बताओ चलो भाई निमलिक्ट में से कौन सी संक्या नौ से पूरता विभाजित है बताओ नौ से पूरता विभाजित अगर D साहिए तो 6D A साहिए तो 6A C है तो 6C ये कमेंट का तरीका है सुवानी हम आ रहा है हेमन सिंग बिक्की वर्तिका 9 नहीं है 9 कहां से आ गया 6वाज 9 कहां से बता रहा है ठीक है 9 से विभाजिता निम वही होता है जो 3 वाला होता है same to same दी गई संक्या के आंकों का योगफल 9 से completely divide होना चाहिए ठीक है चलो चल भाई ready और कोई अनिमन ट्राई करेगा कोई भी सबर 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 ठीक है very good तो 9 से विभाजिता निम के अकार्डिंग 6 में डी वाला हो जाएगा ना डी वाला निम लिखित में से कौन सी संक्या 10 से पूरता विभाजित नहीं है बताओ बहुत आसान है इससे आसान हो जी नहीं सकता है बोला हो साथ वाले में बताओ बोला हो साथ वाले में ठीक है बेरे गुड निम लिखित में से कौन सी संक्या 10 से पूरता विभाजित नहीं है कह रहा है साहब नहीं है 10 से विभाजिता के लिए लाश्ट का अंक 0 होना चाहिए तो ये हो है सी वाला है कौन सा है सी वाला न कुछ नहीं है तो सी आठवा में आ जाओ इसमें आपसन नहीं दिये गए है मतलब A, B, C नहीं है ले लो 8 से पूर्ण विभाजित है आठवा में 8 से पूर्ण विभाजित है कौन सी बताओ 8 से विभाजिता नियम होता है साथी मेरे दी गई संख्या के जो लाश्ट के दो डिजिट है दो नहीं तीन डिजिट वो जो बन रहे हैं जैसे 7, 9, 6 इसमें जैसे 4, 6, 6 इसमें 4, 6, 7 ये 8 से completely अगर डिवाइड है तो पूरी संख्या डिवाइड होगी या निथा नहीं देख लो एको नहीं है कोई नहीं है कोई बताएगा कोई है का 8 में ये प्राची या दो कैसे है बताओ 8 से कटेगा क्या 8, 9, 70 7 बचेगा हो जाएगा 76 और 76 आठ से कहां कटेगा 8 से इसमें कोई संख्या डिवाइड है क्या ये सभी देखो एक बार कुछ लोग तुक्का मार रहे हैं कुछ लोग तुक्का मार रहे हैं ए बता रहे हैं कोई बी बता रहाजे से देखो ये सरस्ती जी बता रही है क्या ही कहूँ जो लोग बी बता रहे हैं 8 से इसको भाग करो कटेगा आठ पंचे चालिस बचेगा चार हो जाएगा ये फिर से च्छी आलिस अब च्छी आलिस आठ से कहां कटेगा तुक्का मत मारी ये नाम तो बहुत अच्छा अच्छा रख लेते हैं लेकिन काम नहीं करते हैं आगला सवाल ध्यान से देखना लिखना पड़ेगा अब बताईए नौ नंबर जबाब देना इसका फटा फटा हल करना और बताना ताइम मिल जाएगा थोड़ा फ़ा अनुमान लगाईए और बताईए इसका मान बताओ क्या आएगा नौ में कोई बताईएगा अनुमान बारा है बारा चल भाई अगले पर चले इसका जबाब सोचना हल करना सही जबाब क्लास के एक घंटे के अंदर आपको टेली ग्राम पर मिलेगा दास नंबर पर आओ कोईशन नंबर दास पर आओ अगले git अगलेगा यसे नंबर चले नंबर आओ चलेवा इसका पर आओ चलो इसका बताओं इंगरा दस में कोई बता पाएगा निमन परकास को बलक करिए कॉपी पेश्ट वाले बरदाफ नहीं है नमबर नीचे चल रहा है अगर भगवान ने थोड़ा सा भेजा दिया है दिमाग जी से बोलते हैं तो उसके संपर्क करिए यहां हम सब नहीं कर सकते हैं माफी चाहते हैं एक साथ सब नहीं होगा चलिए इसमें कौन सा ही है टेन में नाइन देखिए बताइए ठीक है चलिए बहुत चोटी चोटी कुछ बाते कर लेते हैं पूछ लेते हैं और फिर ठीक है वैसे बहुत ज़्यादा सवाल नहीं करना था यहां पर एक नमबर वाले कुछ अगर क्लियर है टेलेट सिकेंड समस्टर में तब भी आप पास होने की पूरी उमीद कर सकते हो सिर्फ एक नमबर वाले सारे सवाल तयार कर लो बड़े वाले में सिर्फ एक बस पास हो जाओगे अराम से तो यह छोड़ी छोड़ी चीज़ें आपको आने चाहिए बताओ ग्यारा में मोनी को बलक किया गया पांच मिनट सिर्व मनी को पांच मिनट के लिए बलक जो जो बाय कर रहा है इन साब को बलक करो चलो सिर्फ पढ़ाई फाल तो नहीं अनुचित भिन्न को बोलते हैं इंप्रॉपर फ्रेक्शन बताए कौन सा है आगे बारा नमबर एक सो बीस मिनट मिनट जल्दी करो बहुत आसान चीज़े हैं यह मनीशा बहुत अच्छे ठीक है बारा में ग्यारा वाला देख लो जो नहीं देख वाय थे चले आगे बढ़े चलो भाई मनीशा सिंग बहुत अच्छा तेरा में आजाओ एक नमबर वाले सारे प्रशन तयार है मैत में पास हो पक्का जान लो एक नमबर वाले सारे कुश्चन और एक नमबर वाले सारे नहीं तयार है फेलो जाओगे पक्का है जल्दी करिए 13A, B, C, D क्या होगा आपकी नमबर अंजनी यादो को बलख करने का है योग बहु ज़्यादा 3-5 करती रहती है हां में हां मिलाती रहती सब के बात में और एक सचीन सेहन हैं इनकी तो बाती नहीं आएगी देखो नीन उनी को आती है जो बिया के लिए पढ़ रहे है साधी के लिए कि पढ़ते रहेंगे तो रिस्ता उस्ता अच्छा आएगा पपा लोग बताएंगे भाइया बिटी यह और पढ़ती है DL8 करती है BTC अब यही लिए पढ़ती है भी आओज जाए बस वो के बाद तनाय पढ़ेगा है तो उनके नीद आएगी जिनको यह है कि DL8 कर लेंगे टीचर बनना है इस देश के बच्चों को पढ़ाना है इस देश के भविस्ट को बनाना है आगे चलके टेट, सीटर, सूपर टेट निकालना है तो उनको नीद नहीं आएगी समझे रहे हो कि नहीं कोई motivation की जरुवत नहीं है याद रखना जिन्दगी में एक इंसान जिसको तीन दिन से खाना ना मिला हो अगर उसे 44 दिन सूखी रोटी नमक बिल जाएगा न तो उसे यह नहीं कहना पड़ेगा खाले बेटा खाले तुखा सकता है तुखा सकता है रोटी बहुत अच्छी है खाले मोटिवेट नहीं करना पड़ेगा खुद खाले गाओ तो वह से लाइफ में कुछ बाने की नए, भूक होनी चाहिए, एक तडव होनी चाहिए, अगर होती है तो फिर मोटीवेसन नहीं चाहिए, नींद भी नहीं आती है, नहीं आएगे नींद, समझ 나오면e ना, जो तुम्मारे अंदर भूक ही नहीं है, तो फिर क्या दिक्का था, रहो ना जो तुम्हारे अंदर भूख ही नहीं है तो फिर क्या दिख्का था फिर कुछ नहीं मिलने वाला है कि एक लीटर 900 ml बराबर है कितने 1900 ml के क्योंकि इसमें 1000 ml होगा आगे बढ़े हैंज तो जितने लोग भी याई वाले हैं वह साधी वादिक लिए पढ़ रहे हैं वह सो जाया कोई दिक्कत नहीं है पढ़ाई चलती रहेगी बैक लगता रहेगा तीन बार बैक लगए गा चार बार बैक लगेगा तब तक तो साधी भी जाए कहीं कोनों फसी जाएगा है यह नाम रहना चाहिए नहीं पढ़ाई चल रही बस चलो आगे कर दो कि कांसेप्ट सारे आने चाहिए शौब ढब बस्टाब ऑगे है चलो ऌने पधन्मम जल्दी करो फटाग फटाग चलो रिते स्यादो सुनम दूबे राठोर जी आ रहा है कमेंट आ रहा है अंकित देखो बाबु फोर्टीन में अगर सी साहिए तो आ तुम लिखोगे फोर्टीन सी अगर ए साहिए तो फोर्टीन ए आफे वैसे इसमें डी साहिए कौन अधिक कौन नहीं है अब ट्यूस एंगल नहीं है बताओ इसमें कौन साहिए बी वाला वांदरा में बी नहीं है अधिकौन क्योंकि अधिक कौन 189 पर खतम हो जाता है इसके आगया दिकोर नहीं होता है ठीक है तो एक बार मैं सारे प्रस्न को रिपीट करूँगा देखो मगर प्यारते एक बार रिपीट करूँगा चलो सभी फिरी कलास के लिए टेली गराम पर जोईन कर लें जिससे सारी अप्डेट मिलती रहे इसमें बहुत सारे प्रस्न का जवाब नहीं दिया है उन सब का जवाब हम टेली गराम पर कलास के एक गंटे के बाद दे देंगे एक गंटे के अंदर अंदर मिल जाएगा पीडियाप के रूप में है ठीक है आंसर बताई जवाब दीजिए निमलिकित में से कौन सी संख्या दो से पूरता विवाजित नहीं है अगर A सही है तो इसका आप लिखोगे 1A अगर B सही है तो लिखोगे 1B F A C सही है तो 1C बोलो कौन सा बेरी गुड़ इसका आंसर है A A वाला है सही निमलिकित में से कौन सी संख्या दो से पूरता विवाजित है सारे सवाल रिपीट हो रहे हैं जो लेट हैं कोई दिक्कत नहीं चलो दो से विवाजित के लिए लास्ट का आंग 02468 कुछ ने कुछ होना चाहिए A वाला इसका भी सही है नहीं यार एक मिनट विवाजित है बोल रहा है तो ये वाला भी वाला है B थार्ड में आ जाओ निमलिखित में से कौन सी संख्या तीन से पूर्टा विवाजित है अभी इसको रिपीट करेंगे एक बारा और हो सकता है नहीं भालतू टाइम क्या मतलब खराब करना चलो इतने में तो तुम्हें याद हो जाना चाहिए यार तीन से भिवाजिता के लिए इनके अंकों का योगफल तीन से कंप्रिलिटली डिबाइड होना चाहिए बोलो कौन सा है तीन में ए है जोड़ लो ये है इनका योगफल अठारा आएगा ना तुझ तीन पांच पांदा से ग्यारा दूई बारा तेरा तीन सोला दूई एठारा बाकि ऐसा कौनम नहीं है महीमा यादो हाँ कमेंट आ रहा है मनीशा जी आ रहा है चलो फोर में चार से भी भाजिता के लिए लाश्ट का दो अंक यार भाई इसके पहले में थोड़ा गलत बताया था क्या सायद में भी न केवल दो अंक जो है वो उससे जो संख्या बन रही है न नहीं सही बताया था गलत नहीं था वो चार से completely divide होना चाहिए सवाल फिर से पढ़ना थोड़ा अलग है ये नहीं है बोल रहा है तो ये वाला ये वाला है ये वाला सही है निमलिकित में से कौन सी संख्या पांच से पूर्था विभाजित है बताओ लाइस्ट का आंग जीरो या पांच कुछ ने कुछ होना चाहिए उससे अलाव कुछ नहीं चलेगा तो ये वाला सी वाला सही लाइस्ट का आंग जीरो या पांच होना चाहिए तब ही पांच से कटेगा नौ से विभाज़ता के लिए अंको का योगफल नौ से completely divide होना चाहिए छटा में प्राची यादा हो जी बताइए सुभम राजपूद बोलो भईये चलो महिमा सिंग डी वाला है जोड के देखो डी वाला है सता में आ जाओ कैसे करा 10 से पुरुता विभाजित नहीं है लाश्ट कांग जीरो होना चाहिए उनली तब ही होगा अन्य था नहीं चलो नहीं है मतलब सी बाला कुछ नहीं है तो सी माल लो इसमें बताओ कौन सा है चलो झाहिए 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 झाह चले आगे कौन सी संख्या आठ से पूरता विभाजित है आठ से विभाजित होने के लिए दी गई संख्या के जो लाश्ट के तीन अंख हैं उनसे मिलकर बनने वाली संख्या आठ से विभाजित होना चाहिए तो इस कंडिशन के अनुसार इसमें कोई भी नहीं है कोई नहीं है इसमें कोई भी उत्तर फाही नहीं है कोई आपसन सही नहीं है प्रियंका पटेल विल्कुल सही ठीक है नौ में आजाओ नौ में कर लोगे ठीक है इसका सही जवाब है 144 144 है हल करोगे मिल जाएगो इसका सलूशन भेद दूँगा मैं टेली कराम पे अभी भेद दूँगा क्लास के गंटे कंदर भेद दूँगा राद बार बजेक पहले पहले सुबा देख लेना जो लोग सो जाएगे ठीक है दस में आ जाओ इसको हल करेंगे उपर घात माइनस है कटे पिटेंगे सब कुछ होगा तो इस बी वालाफ ही होगा फाइनल में चलो 11 नमबर अनुचित भिन्न जिसका हर बड़ा हो फिक है अगर इसका अपोजिट हो जिसका भिन्न का हर छोटा हो अन्स बड़ा हो उसे अनुचित भिन्न या इप्रोपर फ्रेक्सन या बिसम भिन भी बोलते हैं बारा में आजाओ हाँ रुकसार अंसारी कमेंट आ रहा है एक घंटे 72 मिनट में कितना मिनट होगा बहुत आसान है यार चच्चा ही तो यह में 60 मिनट होए और यह 72 अल्रेडी दिया है तो साच्चा 13, 132 मिनट दी वाला साइए एक लीटर 900 मेल कितने के बराबर है भाई एक लीटर में 1000 मेल होता है और 900 जोड़ दोगे 1900 मेल हो जाएगा टोटल स्टी वाला साइए किसी को और कोई तकलीफ कोई दूखता दा नहीं ना कोई दिक्कत बताव मुझे किसी को कोई एनी प्राब्लम चलो फोर्टीन नंबर बताओ फोर्टीन नंबर 14 केरा निम्र में कौन संपूर कोण है इसे इंगलिस में complete angle बोलते हैं क्या बोलते हैं complete angle तो 360 वाला है कौन सा है 360 निम्र लिखित में से कौन अधिक कोण नहीं है अधिक कोण देखो concept जान लो भया अधिक कोण 91 से 179 तक होता बाबू 179 तक होता है इसके उपर या इसके नीचे कोई कोण है तो वह अधिक कोण नहीं होता है जैसे 180 है अधिक कोण नहीं है क्यों 180 अधिक कोण नहीं है क्योंकि ये रिजू कोण है नहीं तो बोलते हैं straight angle तो आज की कहानी आज की क्लास के साथ खतम होती है जो भी कंडिडेट बेसिक मैथ पढ़ना चाहते हैं उनके लिए सावन बैच लांच हो गए अपलिकेशन में ठीक है? सावन बैच अपलिकेशन के अंदर आ चुका है बाबू यह जो आप देख रहे हो बिल्कुल सेम प्राइस में लगबग सेम चीजें ठीक है? PBR Study App में मिलेंगी उसमें 25 तक बैच डिटी है आफर की ठीक है? उसमें बैच डिटी 25 तक है 25 जुलाई तक बैच डिटी है उसका बैच का नाम है सावन बैच ठीक है? जाके एप में देखो मिल जाएगा सावन बैच आ चुका है यह सेम चीजें मिलेंगी बिल्कुल 0 से NCRT सिखाया जाएगा इदम सुन्ने फे ठीक है? शुरू हो रहा है यह 21 तारीक से कब से सुरू हो रहा है बाबू? एक आई तारीक से सुरू हो रहा है यह कई जुलाई सुरू हो रहा है इसमें आप इंडॉल कर सकते हो प्राइस थोड़ा सा अलग होगा 2-4-6 रूपे कंतर होगा बस जिनको मैस में कुछ भी नहीं आता बिल्कुल जीरो है सुने बटा सनाटा है उनके लिए है शिखाने की संपूर गारंटी है अगर आप पढ़ने को तयार हो तो मैं आपको मैस में माश्टर बना सकता हूँ यह PBR स्टेडी में पांच लाक शात्रों के विश्वास के साथ मैं पूरे गर्ब के साथ कह सकता हूँ कि जिनको मैत में कुछ भी नहीं आता उन्हें मैत में हम सब कुछ सिखा सकते हैं बसरते वो मेहनत करने को तयार हो याद रखना जिन्दगी में पूरी दुनिया में अगर कोई इंसान है जो तुम्हें बना सकता है तुम्हारा कैरियर भविस फ्यूचर बना सकता है तो तुम खुद हो बाकि सब तुमें बरबात करेंगे सब तुमें पीछे कीचेंगे कोई आगे नहीं बढ़ने वाला तुम अकेले मात रएक ऐसे हो जो अपने आपको बहतर बना सकते हो याद रखना जिन्देगी में कोई नफरत करके ही नहीं बलकि मुहबबत में फसा के भी आपको बरबाद कर सकता है साधान रहें, सतर्क रहें समझे रहे हो? तुम्हें क्या लगता है? कि नफरत सही लोगों से बदला लेते हैं मुहबबत करके भी ले लेते हैं कभी कभी प्यार में भी कैसे पता है तुम्हें? अगर तुम ढ़ंग से अपना सब काम बढ़िया कर रहे हो अच्छी सब को तुम्हाई लाइफ चल रही है कोई एक आजाएगी बढ़िया सी या आजाएगा उसके पीछे तुम साब छोड़ दोगे और लाश्ट में तुम्हें छोड़ देगी या छोड़ देगा फिर तुम्हें आजाओगे अनुभा बहुत है कहते न सबक एक को सीख हम सब को तो ऐसा होता है सही बोला ना मैंने तेक बार कमेंट करिएगा और हाँ सेशन को लाइक करिएगा ऐसा होता है आपकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही बहुत बढ़िया चल रहा है जिंदगी पढ़ाई लिखाई जो आप काम जो भी हो को यह आज आएगी लाइफ में टपक पड़ेगी अक्सर आती ही है आता कम है तुम उसके लिए सब छोड़ दोगे लास्ट में तुमको छोड़ देगी अज़िए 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 चल्ऽे फिर आज की लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद हाँ तो फिरी कलास के लिए टेलिग्राम पर जरुद जोइन करना इसका सारा मैं सही आंसर राद बारा बज़े के पहले टेल度 गराम पर भेद दूंगा ठीक है रात बारा बजे के पहले टेली गराम पे दे दिया जाएगा इसका complete answer जो solution नहीं हुआ उसका solution करके भी मिल जाएगा सबर रखें इंतजार करें और हाँ कल रात दस बजे फिर से पढ़ेंगे इस समय बिजली काफी डिस्टरप्श कर रही है दिस्मिस होती रहती बीज-बीज में इसलिए थोड़ा कलास लेट हो रही है इसके लिए माफी चाहते है फाफा महु परियाग राज में बोल्टेज की प्रॉब्लम रात के 7-8 बजे एक बाद हो जाती है और 12-12 बजे तक चलती है कल तो रात 8-10 बजे से कलास बोल्टेज 50-60 बोल्ट आ रही थी ओनली 50-60 बोल्ट कुछ नहीं चल रहा था इस्टेपलाजर काम नहीं करता 50 बोल्ट पे तो के उपर रहती तो इस्टेपलाजर चलता है तो फिल हाल आज के लिए इतना ही थैंक्यू मिलते हैं कल